नमस्ते स्वागत है आपका हमारी नए वीडियो में तो इस वीडियो में हम यह एनलोग क्लॉक बनाएंगे तो हमारे पास यह से किंड्म है यहां पर आवर एंड यहां पर मिनट्स है तो हमारे पास यह क्लॉक सही से चल रहा है तो हम यह complete clock बनाएंगे इस वीडियो में एंड इसका complete code आपको इस github repo में मिल जाएगा जिसका link में नीचे description में provide करवा दूँगा तो इसके साथ शुरू करते हैं अपनी वीडियो को हम आ चुके अपने vs code में तो यहाँ पर मैंने folder open किया हुए अनलोग clock तो यहाँ पर हम अपनी सारी files बना लेंगे first of all index.html इसके बाद styles.css and script.js तो हमने इस सारी files बना लिए हैं भी next में चलते हैं और यहाँ पर boilerplate code ले आते हैं अपना और यहाँ पर title में डाल देते हैं analog clock अब इसके बाद हम अपने styles को link कर लेते हैं so styles.css अब इसके बाद यहाँ पर script को भी link कर लेते हैं तो यहाँ पर source देते हैं script.js अब इसके बाद body में चलते हैं सबसे पहले मुझे container चाहिए तो एक div बना लते है container class नाम से so container अब इसके बाद इस div के अंदर हम एक clock class नाम से एक div बना लते हैं so यहाँ पर dot clock अब इसके अंदर हमें सारे numbers चाहिए 1 to 12 तक तो वह बना लते हैं तो मैं चाहिए span tag और span tag के अंदर एक tag अब इसके अंदर 1 और 12 तक चाहिए so इसको copy paste कर लेंगे हम यहाँ पर numbers change करते हैं 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 and 12 तो हमने सारे numbers set कर लिए हैं तो अब हम यहाँ पर go live पर click करते हैं तो हमारे यहाँ पर website live पोचके और यहाँ पर हमारे पास numbers आ रहे हैं तो अब नमबर को styling देते हैं so styles में चलते हैं तो first of all मैं अपने root element को select करता हूँ और यहाँ पर margin देते हैं 0 padding देते हैं 0 box sizing देते हैं border box pond family देते हैं sans serif color देते हैं white अब इसके बाद body में चलते हैं body में देते हैं display flex justify content भी देते हैं center align items center minimum height देते हैं 100 vh background हम background देंगे ui gradient को use करके तो यहां पर ui gradient सर्च पर करते हैं और यहां पर ui gradient आगे हमारे पास अब इसके बाद show all gradients में आज हम use करेंगे frost तो यहां से इसका css copy करेंगे और यहां पर paste कर देंगे यह comments हटा रहते हैं save करते हैं और अपनी website पर चलते हैं तो अब मेरे पास पीछे background color change हो चुका है अब हमारे पास इसके बाद यह वाला container है तो इसकी styling कर देते हैं तो dot container इसको हम position देंगे relative अब इसके बाद हमारे पास clock वाला div है तो इसको styling दे रही है हमने so dot clock width देते हैं 300 pixel height देते हैं 300 pixel border radius देते हैं 50% और background देते हैं radial gradient तो इसमें हमने effect देना है तो इसके लिए हमें लगाना पड़ेगा circle rgba 0.1 और यह होगा 30% और इसके बाद rgba 33 33 0.8 and yoga 80% save करते हैं तो अब हमारे पास यह circle आ रहा है थोड़े से effect के साथ तो अब यह भी हो गया अब इसके बाद इसको box shadow देते हैं 0 pixel 0 pixel 30 pixel and rgba 0,0,0,0.9 save करते हैं तो अब हमारे पास box shadow भी आ रही है अब इसके बाद हमारे पास यह सारे numbers हैं जोकि span में हैं तो यह हमारे पास numbers हैं तो अब हम इनको styling देते हैं so dot clock span इसके अंदर इनको position दे देंगे absolute और transform कर देंगे rotate तो अब हम rotate use करके करेंगे calc को तो हमारे पास 360 degree होते हैं total तो हमारे पास 12 numbers हैं तो divide by 12 करेंगे तो हमारे पास 30 आएगा तो एक एक number को में 30 30 degree होते जाना है तो उसके लिए हम calc में जाएंगे और यहां पे 30 degree और इसको multiply कर देंगे variable के साथ जो कि हम अपने html में ही define करेंगे तो html में चलते हैं तो यहां पे हमें variables define करना है तो यहां पे देंगे style और हमें सब में देना है तो उसके लिए हम यहां पे multiple के लिए select कर लेते हैं आप windows में alt use करके कर सकते हैं इसे and mac पे option करके तो यहां पे हम देंगे style और style के अंदर i variable और इनकी value 1 अब सबको 1 मिल गया है तो सबकी change करने वे यहां पे अब यहां पे आते हैं तो अब हमने अपने सारे numbers को दे दिये value तो यहां पे हमें देना पड़ेगा insert 12 pixel तो हमारे numbers अब यहां पे ऐसे आ गया है अब इसके बाद text align करते हैं center तो अब तो अब हमारे numbers सही से आ रहे हैं अब इसके बाद हमें इन्हें सीधा करना है तो उसके लिए हमें करना पड़ा है डॉट लॉक स्पैन बी टैग और इसके इंदरवान नमबर है तो ट्रांसफॉर्म और यहां पर रोटेट कैल्क माइनस 30 डिग्री इंटू वेरियेबल आई सेव करते हैं और इसके बाद हमें डिस्प्ले करना पड़ेगा इनलाइन ब्लॉक और पॉंट साइज दे देंगे हम 20 पिक्सल सेव करते हैं तो हमारे पास हमारे नमबर अब सीधे आ रहे हैं तो अब यह भी हो गया अब इसके बाद हमें सेंटर में डॉट चाहिए क्लॉक के लिए सो इसके लिए डॉट क्लॉक बिफोर कॉंटेंट हमें कुछ नहीं चाहिए इसके बाद पॉजीशन पॉजीशन एपसलूट विट दे देंगे 12 पिक्सल आइड दे देंगे 12 पिक्सल बॉर्ड रेडियस देते हैं 50 पट्सेंट और बैक्ग्राउंड कलर देते हैं वाइड तो अभी मेरे पास यह डॉट आ रहा है और जेड इंडेक्स दे देंगे डूट सेव करते हैं अब इसके बाद यहां ऊपर चलते हैं अब हमें क्लॉक में लगाना पड़ेगा डिस्प्ले फ्लेक्स जस्टिफाई कॉंटेंट सेंटर अलाइन इटम्स सेंटर सेव करते हैं तो अभी मेरे पास डॉट सेंटर में आ रहा है अब इसके बाद हम अपने हैंड्स बना आते हैं तो इंडेक्स में चलते हैं तो इंडेक्स.html में मुझे चाहिए थ्री हैंड्स तो थ्री हैंड्स ले आते हैं तो उसके लिए हम क्या करते हैं यहां पर डॉट हैंड और इसके अंदर डिवस के अंदर मुझे आईटैक चा फर्स्ट आवर हैंड है फिर मिनट है फिर सेकंड है तो अब हम इनको आईडी देते हैं आईडी आर देते हैं से और इसे आईडी देते हैं मिनट अब इसके बाद हमें स्टाइलिंग भी करने पड़े इनकी तो जो वेरियेबल स्टाइल्स हैं वो पहली देते हैं आप यहां पर सो कलर देते हैं अपने आर एंड का तो यह हमने कलर दे दिया और इसको हैट भी देते हैं इसको 64 पिक्सल अब ऐसी मुझे नीचे देनी है तो इसी को ही हम कॉपी कर लेंगे और मिनिट वाले हैंड में चलते हैं और यहां पर इसका कलर चेंज कर देते हैं इसको करते हैं 00 A6 FF और की तेज़ बहुत हैं 94 पिक्सल देते हैं स्टाइलंग में चाहिए। बहुं स्टाइलिंग में चलते हैं और इनके लिगन divine इते हैं absolute और background color जो हमने वहाँ पर variable दिया है तो dash dash color and इसके बाद बिढ़ देते हैं 4 pixel और height देते हैं जो हमने वहाँ पर variable दिया height and इसके बाद border radius देते हैं 8 pixel save करते है तो अभी मेरे पास यहाँ पर यह एक दूसरे पर overlap है तो इसलिए ऐसे आ रही है अब उपर dot hand पर लगाते है position absolute display flex and justify content center and align items flex and save करते हैं तो मेरे पास यह कुछ सही से आ रही है तो अब हमें इनको set करना पड़ेगा अपने time के according तो उसके लिए हमें script में चलना पड़ेगा तो script में चलते हैं और यहाँ पर सब को हम अपनी values को ले जाते हैं जो कि हमने id दी थी hour, minute, second तो यहाँ पर चलते हैं और यहाँ पर let r is equal to document dot get element by id यहाँ पर r ले लेंगे और ऐसे ही let minute is equal to document dot get element by id minute and let second equal to document dot get element by id second अब इसके बाद हम function नाएंगे display time और इस function के अंदर let date equal to new date अब इसके अंदर अपने hours, minute और second लेंगे so let hh is equal to date dot get hours इसके बाद let minute equal to date dot get minutes इसके बाद let seconds equal to date dot get seconds अब इसके बाद let h rotation equal to 30 into r plus minute divided by 2 and as i let m rotation equal to 6 multiplied by minutes and let s rotation equal to 6 multilever seconds save करते हैं अब इसके बाद hr dot style dot transform कर देंगे हम equal to rotate और इसके अंदर हम variable डाल देंगे h rotation और यहां पर degree ऐसे अब में अब minute hand के लिए करना पड़ेगा minute dot style dot transform equal to rotate और यहां पर m rotation डिगरी ऐसी अब हमें second के लिखना होड़ा है second.style.transform equal to rotate और यहाँ पर आजागा हमार पास variable s rotation और यहाँ पर degree सेफ करते हैं और यह हर एक second पर चलना चाहिए तो set interval लगाते हैं और यहाँ पर डिस्प्लेय टाइम कि महा हजार कि सेफ करते हैं तो अब आप देख सकते हैं कि अब हमारा time यहाँ पर clock में सही से चल रहा है और अगर हम उपर देखें तो यहाँ पर 6-6 है और नीचे हमारे पास time 6-6 आ रहा है और हमारे seconds सही से चल रहे है तो हमारे प्रोजेक्ट कम्प्लीट हो चुका है कि इसका complete code आपको इस github repo में मिल जाएगा जो कि मैं आपको नीचे description में provide करवा दूँगा और हमारे पास और भी javascript रोजेक्ट रेक्ट रहें बीनर के लिए हमने यहां पर मीम जरेंटर बनाया अलाम क्लॉक बनाया टेक्स तो स्पीच के अवर्टर बनाया है तो आप चेक आउट कर सकते हैं और हमारे चैनल को सब्स्क्राइब कीजिए थैंक यू कर सकते हैं